अपनी सुंदरता को और बढ़ाने के लिए आज ही हमारा चैनल ब्यूटी एक्सपर्ट्स सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करना ना भूलें। घर में कभी मेहमान आ जाए तो अक्सर हम चाय बनाते हैं, लेकिन चाय बनाने के बाद बची हुई चाय पत्ती को हम फेंक देते हैं। लेकिन क्या आपको पता है कि यही बची हुई चाय पत्ती आपके बालों के लिए कितनी फायदेमंद होती है? चाय पत्ती के अंदर polyphenol, vitamin C, vitamin E होता है, जो कि बालों के लिए बहुत ही ज्यादा फायदेमंद होता है। तो चलिए आज जानते हैं कि घर में बची हुई चाय पत्ती से कैसे हम रूखे बेजान बालों में दोबारा से शाइन ला सकते हैं और इवन कि हमारा डेंड्रफ भी सही हो सकता है। तो दोस्तों, अक्सर हमारी जो बची हुई चाय पत्ती है उसको फेंकने की जगह पर हमें उसे धो लेना है। हमारी बची हुई चाय पत्ती को धोने के बाद उसमें से हमें शक्कर निकाल देनी है, यानी कि शुगर को निकाल देना है, शुगर कंटेंट को। उसके बाद एक पैन के अंदर पानी डालकर उसी चाय पत्ती को दोबारा से उबाल लें। उसको कम से कम 10 मिनट तक हम उबलने देंगे। जैसे ही हमारी चाय पत्ती के अंदर उबाल आ जाए तो हम इसे 15 से 20 मिनट के लिए ठंडा होने के लिए रख देते हैं। ठंडा होने के बाद हम एक बाउल के अंदर इस पानी को छान लेंगे। अब हमें इस पानी को ठंडा होने देना है। जैसे ही पानी ठंडा हो जाए हम इसके साथ अपने बाल धोएंगे। बाल धोने के लिए एक बार बालों में शैम्पू करना है, उसके बाद इस पानी से अपने बालों को धोना है। ये हमें वीक में 2 से 3 बार करना है और आप एक ही हफ्ते के अंदर तीसरी बार इससे पानी से अपने बालों को धोने के बाद बालों में शाइन और काले बाल और डैंड्रफ को भी रिमूव पाएंगे। ये बहुत ही कारगर वे है जिसको आप अपने बालों के लिए अप्लाई कर सकते हैं। तो आज ही आप इस पानी को बनाइए और अपने बालों के लिए जरूर एक बार ट्राई करें। हमारी वीडियो देखने के लिए आपका बहुत धन्यवाद। खुश रहें। Thank you so much.